Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel So, इस वीडियो में एक बहुत important topic के बारे में मुझे आप से बात करनी है In fact, पहले मैं आपको detail में खोड़ा context समझाता हूँ कि ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ So, machine learning, AI, data science ये सारे terms के बारे में शायद आप recently बहुत सुन रहे होगे मेरे लिए ये terms नहीं नहीं है, मैं पिछले 5 सालों से ये technologies पढ़ा रहा हूँ YouTube पे भी और offline भी और recently मैंने क्या notice किया है, especially जब से chat GPT आया कि इन terms का popularity बहुत बढ़ी है AI की बात हर news channel पे हो रही है Even मेरे पापा मम्मी जिनको technology के बारे में कुछ भी नहीं पता अब उनको भी idea हो गया है कि AI क्या होता है अब इतने popularity के साथ problem क्या है ना कि इतनी popularity आपके decision making को थोड़ा hamper कर सकती है मतलब कि let's say आप jobs search करने के process में हो तो जब आप इतना सुनोगे AI के बारे में कि like this is the future 10 साल बात, 20 साल बात इसमें ही लोग सबसे ज़्यादा पैसे कमाएंगे तो आपके भी decision making में ये बात आने लग जाती है कि क्या मुझे भी AI में घुसना चाहिए क्या मुझे भी AI में career बनाना चाहिए now the problem is this कि जरूरी नहीं है कि आप AI में अच्छे ही हो हलाकि वो अलग बात है कि बहुत सारे लोग आपको ये बोलेंगे कि आपको AI में उतर जाना चाहिए और आपको AI में अपना career बनाना चाहिए but trust me it's not necessary just like any other thing हर किसी के लिए ये career नहीं है तो मैं ये वीडियो इसी लिए बना रहा हूँ क्योंकि आज की rate में थोड़ा जादा ही popularity है और उसकी वज़े से थोड़ा जादा ही confusion है ये confusion में दूर करना चाहते हो तो अगर आप एक student हो या फिर एक working professional हो जो AI की तरफ move करना चाहते हो तो आप please ये वीडियो end तक देखो because इस वीडियो में मैं आपसे चार questions पूछूँगा और मैं चाहूँगा कि आप इन चार questions को सही से answer करो honestly answer करो और अगर उन चारो questions का answer yes निकला तो फिर आपको AI में move करना चाहिए ठीक है? Interested? Start करे? चलब So जो पहला question है और जो मैं चाहता हो कि आप खुछ से पूछो वो है कि क्या आपको लगता है आपके अंदर mathematical thinking की capability है शायद ए वर्ड आपने पहली बार सुना हो तो मैं आपको इसका कुछ common नाम बताता हूँ So इसका common नाम है analytical thinking जो शायद आपने सुना होगा या फिर इससे भी जादा common नाम बताता हूँ common sense क्या आपको लगता है कि आप common sense को use करके day-to-day basis पे problem solve कर पाते हो Do you feel कि आप logical हो in your day-to-day life If yes then I think it is a good career for you ठीक है मैं आपको एक example के थूँ समझाता हूँ कि कैसे पता चलेगा कि आपके अंदर इस तरह का thinking है की नी यह example मैंने अपने किसी पिछले वीडियो में भी use किया था यहाँ पर भी मुझे लगता है कि यह example useful हो सकता है Let's say आप Netflix में काम कर रहे हो ठीक है Netflix में आप एक data scientist हो और आपको एक meeting में बुलाया गया और आपको बोला गया कि हमें हमारी company का revenue बढ़ाना है और आपको यह task दिया गया है कि you have to come up with a solution तो अब आपका काम क्या है कि आपको एक बहुत open-ended question दिया गया है जिसके बहुत सारे answers हो सकते हैं बट आपको logically mathematics को use करके एक solution propose करना है तो आप किस तरीके से operate करोगे में भी आप ऐसे operate करोगे आप सोचोगे कि revenue बढ़ाने के दो तरीके हैं या तो मैं नए customers को platform लेकिया हूँ या फिर मैं existing customers को platform छोड़ने से रोगू तो होता है ना Netflix में बहुत सारे लोग हैं जो इस month recharge करा रहे अगले month नहीं करा रहे तो what if मैं पहले से predict कर पाऊ कि कौन सा user platform छोड़ने वाला है कौन सा user अगले महीने subscription fee नहीं भरेगा तो मैं उसको कुछ discount offer करके उसको लालच दे के platform पे रुकवा सकता हूँ इससे भी company का फाइदा होगा तो कैसे मुझे पता चलेगा कि कोई user platform छोड़ेगा की नहीं अब यहाँ पे आपकी mathematical thinking आएगी आप अलग-लग चीज़े सोचोगे जो ये indicate करेंगी कि वो user platform छोड़ सकता है जैसे कि वो कितना frequently दिन भर में Netflix पर आ रहा है अगर वो कोई movie start कर रहा है तो क्या वो complete कर रहा है या बीच में छोड़ रहा है क्या वो नीचे दिखाएगा suggestions पर click कर रहा है या नहीं कर रहा है तो ये सारे indicators है जिससे आपको पता चल सकता है कि वो बंदा platform पर रहेगा या छोड़ देगा अब आपका काम है कि आप इसकी around एक metric define करो और उस metric में आप इस तरीके से उसको define कर सकते हो कि जितना वो metric 1 की तरफ है उतना strong chance है कि वो बंदा platform छोड़ देगा जितना 0 की side है उतना कम chance है कि वो platform छोड़ेगा 1 जिसका score आ रहा है उसको आप जाधा discount हो 0 के पास जिसका आ रहा है उसको कम discount हो So this was just an example to tell you कि this is how a data scientist thinks उसको दिया गया एक open ended business problem real life problem और उसने उसको solve कैसे किया using mathematics, using common sense तो अगर आपको लगता है कि बच्पन से आप इस तरीके से सोचते हो या इस तरीकी की सोच रखते हो तो फिर आपके पास raw material है अच्छा data scientist बनने का AI की field आपके लिए सही रहेगी बट ठीक है अगर यह नहीं भी है तो यह आप develop कर सकते हो Question number 3 and this is a philosophical question Question है कि आपका drive क्या है, आपका motivation क्या है क्यों आना चाहते हो आप AI और ML की field में So मैं आपको 3-4 options देता हूँ पहला option कि आपने chat GPT जैसे tools को देखा और आपके अंदर एक्तम genuine curiosity आई कि यार यह बना कैसे मुझे भी बनाना है तो option 1 इसकि आपके अंदर genuine curiosity है genuine interest है to learn AI ठीक है Option 2 आपके current job में आपको लगता है कि आपको बहुत पैसे नहीं मिल रहे and at the same time आपको हर दिन हर कोई यही बता रहे कि AI की field में तो बहुत पैसा है करोडों में salaries है और उसकी वज़े से आप AI में घुसना चाते हो option 3 is कि आपके current circumstances ऐसे हैं जो आपको push कर रहे हैं AI में जाने के लिए let's say अभी जो massive layoff हुआ था आपका भी job वहाँ पे चला गया and now you feel कि maybe I can enter data science AI etc option 4 is FOMO आपके सारे दोस्त दिन भर यही बात कर रहे हैं कि भाई मैं तो data science में जाने वाल हूँ मैं तो AI में घुसना वो लोग LinkedIn पे ऐसे post share करते हैं WhatsApp पे ऐसे status डालते हैं अब आपको ऐसा लगने लग गया है कि यार मैं कहीं पीछे तो नहीं रह जाओंगा यह field future की field है यहाँ पे सभी मेरे दोस्त चले जाएंगे मैं रह जाओंगा तो FOMO could be one of the reasons तो यार देखो इसका answer मैं आपको थोड़ा बता सकता हूँ क्योंकि मैंने बहुत लोगों को देखा है successfully transition करते हूँ इस field में there is this common pattern की जिन लोगों के अंदर genuine interest है न वो देर सवेर इस field में घुसी जाते हैं अच्छी job ले ही लेते हैं because genuine interest का मतलब होता है infinite patron जो कभी खतम नहीं होगा आपको energy देते रहेगा आपके खराब days में भी आपका interest आपको drive करता है right but अगर आपके पास बाकी के reasons हैं बाकी के motivations हैं जैसे की PASA या फिर FOMO तो क्या होगा ना कि 6 महिने तक वो petrol चलता है 6 महिने के बाद खतम हो जाता है और suddenly से आप feel करोगे कि गलती होगे तो ask this question very seriously की आपका motivation क्या है question number 3 do you have the patience to learn AI let me explain this point मुझे आए दिन students और working professionals का message आता है और कुछ messages ऐसे रहते हैं की sir can you guide me की मैं 3 महिनों में AI MLC करके job crack कर लू भया can you guide me की मैं 6 महिने में AI MLC करके job crack कर लू अब मैं कैसे समझाओ इन लोगों को कि it is not possible कि आप 3 महिने या 6 महिने में AI MLC से सीख जाओ इतना सीख जाओ कि आपको job मिल जाए in fact let me show you something मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूँ यह जो document अभी आप screen पर देख रहे हो ना मैं आपको बताता हूँ यह document क्या है यह document है मेरे data science mentorship program का curriculum मैं एक बार आपको दिखाना चाहता हूँ कि इस document में कितने pages हैं और कितने topics हमने पढ़ाए हैं by the way यह complete नहीं है यह सिर्फ 70% complete हुआ है 30% अभी और बचा हुआ है क्या आपको सच में लगता है कि आप यह पूरा का पूरा syllabus यह पूरा का पूरा curriculum तीन महीनों में cover कर लोगे चलो मान लिया कि आपने तीन महीने में cover कर भी लिया वीडियोस देख भी लिये retain कितना गर पाओगे projects कितने बना पाओगे क्या हो learning effective रहेगी क्या आप सच में उस learning के साथ jobs crack कर पाओगे the answer is no please have realistic timelines मुझसे अगर आप पूछो तो 9 months, 1 साल का तो आपको time लेकर के उतरना ही चाहिए अगर आप AI की field में घुसना चाहते हो because इतना सारा syllabus अच्छे से सीखने में आपको time लगेगा ठीक है अगर आप कुछी चीज में अपना career बनाना चाहते हो जहां पर आप 20 साल, 25 साल काम करोगे don't you think आपको एक साल अच्छे से spend करना चाहिए उसको सीखने में problem यही है कि बहुत सारे लोग unrealistic timeline लेके आते हैं कि मुझे तीन महीने में सीखना है मुझे छे महीने में सीखना है अगर तीन महीने पर realize करते हैं कि यार मैंने तो 20% भी नहीं सीखा और फिर frustrated हो के छोड़ देते इससे बहुत अच्छा है कि आप realistic timeline के साथ आओ patience के साथ आओ समझो कि this is not T20 this is test match और उस attitude उस patience के साथ ही आप job को crack कर पाओगे question number 4 are you a lifelong learner? क्या मतलब हो? क्या आपके अंदर daily basis पे कुछ नया सीखने का motivation रहता है? क्या आप daily कुछ नया सीखते हो? this is the question तो क्यों relevant ही ये question मैं आपको बताता हूँ AI is a fast moving field मतलब trust me जब मैं आपको बोल रहा हूँ कि on a daily basis कुछ नया आता है market में और वो market को हिला के रख देता है ठीक है? चाट GPT आया था December में और जो लोग closely AI को follow कर रहोगे शायद उनको पता होगा कि उसके बाद भी कई और चीज़े आई है जिन्होंने market को एकदम हिला के रख दिया है और as a data scientist फिर आपके लिए बहुत important हो जाता है कि आप ये day to day basis पे सीखते रहो जो भी नई चीज़े आपके domain में आ रही है ठीक है? So problem तब हो जाता है जब आप एक lifelong learner नहीं हो Because अगर आप एक lifelong learner नहीं हो तो maybe आप थोड़ी पढ़ाई करोगे job लेने के लिए बट एक बार जब आपको job मिल जाएगी तो उसके बाद आप बस अपने काम पे focus करोगे काम खतम और फिर आपका learning भी खतम तो problem क्या होगा फिर कि थोड़े time के बाद आपके पास नए skill sets नहीं होंगे और simple शब्दों में आप पुराने हो जाओगे और फिर अगर recession जैसा कुछ situation create होता है तो there is a good chance की company आपको lay off करते तो उस situation से बचने के लिए मुझे लगता है कि आपको अपने अंदर ये attitude cultivate करना चाहिए कि even though आपकी job लग गई है बड़ उसके बाद भी आप job के बाद एक से दो घंटा नया सीखने में spend करते हो ये attitude है आपके अंदर मैं आपको कुछ लोगों का example दे सकता हूँ बेकॉस ऐसे लोग हैं मेरे LinkedIn के network में जो बहुत अच्छे positions पे हैं 30 साल के हैं, 40 साल के हैं manager level पे है, researcher है but आज भी मैं उनको देखता हूँ कि कुछ नई technology जब आती है तो वो उसके बारे में बताते हैं share करते हैं कि उन्होंने उसके साथ experiment करके क्या सीखा and this is very very important आपको भी ये चीज अपने अंदर लाना पड़ेगा अगर आप succeed करना चाहते हो in the field of AI so yeah guys, यही है वो चार questions जो मैं चाहता हूँ कि आप खुद से पूछो AI की field में उतरने के पहले अगर इन चारो questions का answer no है तो I would recommend please इस field में मत उतरना ये field आपके लिए नहीं है आप फालतु में बहुत पैसा, time और confidence lose करोगे but अगर इन चारो questions का answer yes है या for that matter दो या तीन questions का भी answer yes है तो I strongly feel कि आपको definitely try करना चाहते है ये field आपके लिए हो सकती है ठीक है तो नच्शन में समरी यही है कि जैसे wheel का invention हुआ था mechanical machines का invention हुआ था electricity का invention हुआ था software और internet का invention हुआ था I feel की machine learning AI same level का invention है और इसके अंदर capability है दुनिया को बदल देने का और ये तभी होगा जब आपके जैसे लोग इस field में उतरेंगे but just like any other thing हर किसी के लिए field नहीं है so please be careful please ये चार questions कुछ से पूछना honestly जवाब देना अगर answer yes है तो ही इस field में उतरना and I wish you all the best ठीक है अगर वीडियो पसंद आया तो like करना अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है please do subscribe मिलते हैं next वीडियो में bye